गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel IndiaOldDays में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में नालंदा विश्वविद्यालय के बारे में अध्ययन करेंगे। तो देखिएगा, नालंदा विश्वविद्यालय ये गुप्त काल का ही एक पार्ट है। गुप्त काल में किसी शासक ने इसकी स्थापना की थी। और नालंदा विश्वविद्यालय के बारे में पढ़ने से पहले मैं बता देना चाहती हूँ कि गुप्त काल के शासकों के बारे में, गुप्त काल के जानकारी के स्रोतों के बारे में हमने काफ़ी कुछ पहले वाले वीडियोज़ में पढ़ लिया है। तो गुप्त काल जो प्लेलिस्ट गुप्त काल है उसमें आप हमारी, हमारे वीडियोज़ में दी गई इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, सुन सकते हैं, याद कर सकते हैं, ठीक है। और हमारे जितने भी वीडियो वो सारे के सारे एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। अतः इन वीडियोज़ को आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें ताकि उन तक भी हमारी इन्फॉर्मेशन पहुंचे और एग्ज़ाम में उनको भी मदद मिले। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह कि यदि आप लोगों ने हमारा YouTube channel IndiaOldDays subscribe नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप एग्ज़ाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण सूचनाएं प्राप्त कर सकें। तो देखिए, पढ़ते हैं नालंदा विश्वविद्यालय किसने बनवाया था, ठीक है। नालंदा विश्वविद्यालय प्राचीन भारत में उच्च शिक्षा का सर्वाधिक महत्वपूर्ण और विख्यात केंद्र था। नालंदा विश्वविद्यालय बौद्ध धर्म का आक्सफोर्ड और काशी का प्रतिद्वंदी था। मध्य युग में क्लूनी और क्लेयरवॉक्स की जो महत्ता फ्रांस में थी वही महत्ता भारत में नालंदा की थी। ओके, नालंदा विश्वविद्यालय कहाँ स्थित था, सबसे पहले देखते हैं। बिहार के नालंदा जिले में एक नालंदा विश्वविद्यालय था जहाँ देश विदेश के छात्र शिक्षा के लिए आते थे। आजकल इसके अवशेष दिखलाई देते हैं। पटना से 90 किलोमीटर दूर और बिहार, बिहार शरीफ से करीब 12 किलोमीटर दक्षिण में विश्वविद्यालय प्राचीन बौद्ध विश्वविद्यालय नालंदा के खंडहर स्थित हैं। यहाँ 10,000 छात्रों को पढ़ाने के लिए 2,000 शिक्षक थे। प्रसिद्ध चीनी यात्री ह्वेनसांग ने 7वीं शताब्दी में यहाँ जीवन का एक महत्वपूर्ण एक वर्ष एक विद्यार्थी और एक शिक्षक के रूप में व्यतीत किया था। प्रसिद्ध बौद्ध सारिपुत्र का जन्म यहीं पर हुआ था। उत्तरकालीन गुप्त सम्राटों में से किसी एक शासक ने 5वीं शताब्दी में इसकी स्थापना की थी, ठीक है। भारत तथा समुद्र पार के भारतीय उपनिवेशों के धनी व्यक्तियों ने इसके लिए धन की व्यवस्था की। कालांतर में यह वस्तुतः अंतर्राष्ट्रीय ज्ञान मंदिर बन गया। भाग्यवश ह्वेनसांग तथा ईत्सिंग के विवरणों से तथा अभिलेखों और पुराविदों से इस बौद्ध विश्वविद्यालय के विषय में बहुत सी जानकारियां प्राप्त होती हैं। नालंदा विश्वविद्यालय के भवन, तो नालंदा विश्वविद्यालय के भव्य भवन थे। उसमें कम से कम 8 कॉलेज थे जिन्हें 8 विद्यानुरागियों ने बनवाया था। इन 8 विद्यानुरागियों में श्रीविजय या सुमात्रा का राजा बालपुत्र देव प्रमुख थे। इन कॉलेजों को पंक्तियों में बनवाया गया था।
यशोवर्मा के नालंदा अभिलेख में इन भवनों की शोभा की प्रशंसा की गई है। वेनसांग बताता है कि सारा विश्वविद्यालय क्षेत्र ईंटों की एक दीवार के अंदर था। एक द्वार महाविद्यालय में खुलता है, जो मध्य के आठ भवनों से अलग खड़ा है। अत्यधिक सुसज्जित मीनार और परियों की भांति चोटी वाली पहाड़ियों की तरह के स्तंभों को इकट्ठा बना बना दिया गया था। वेधशाला तो जो धुंध में छिपी हुई प्रतीत होती है और ऊपर वाले कमरे आकाश से भी ऊँचे हैं। बाहर के भवन जिनमें पुरोहितों के स्थान हैं चार चार मंजिलों के हैं। मंजिलों के बड़े बड़े प्रक्षेप हैं, रंगदार गुफाएँ हैं मुलमेदार और अलंकृत लाल मरिण जैसे स्तंभ हैं, अत्यधिक सुसज्जित चबूतरे हैं और छतों में टाइलें लगी हुई हैं, जिनमें से प्रकाश असंख्य रंगों में परावर्तित होता है। नालंदा विश्वविद्यालय के केवल भव्य भवन ही नहीं थे, बल्कि विद्यार्थियों को अध्ययन के लिए सभी प्रकार की सुविधाएँ भी दी जाती थी। उसमें तीन बड़े पुस्तकालय थे, रतन सागर, रत्नोदधि और रत, रत्न रंजक। वहाँ दस हज़ार से भी अधिक विद्यार्थी थे और सभी प्रकार के अध्यापक भी थे। वे कोरिया, मंगोलिया, जापान, चीन, तिब्बत, लंका, तुखार, बृहत्तर भारत और स्वयं भारत के विभिन्न भागों से यहाँ आते थे। वास्तव में वे बौद्ध संसार के सभी भागों से आते थे। कोरिया के कई विद्वानों के नाम हमें पता है, जैसे हुई है और आर्यवर्मा। हुई नेह की उपस्थिति की पुष्टि इस तथ्य से होती है कि ईत्सिंग ने एक हस्तलिपि का पर यह वाक्य पाया, नीम अर्थात दातुन वृक्ष के नीचे बैठकर हुई नेह ने यह विवरण लिखा। नालंदा में केवल बारह बाहर से ही लोग नहीं आते, बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए नालंदा के विद्वान विश्व के विभिन्न भागों में भी जाया करते थे। ठीक है, नालंदा के विद्वान संतरक्षित पद, पद्म संभव, कमलशील, स्थिरमति और बुद्ध कीर्ति तिब्बत गए थे। चीन में प्रचार करने वालों के नाम कुमारजीव, परमार्थ, सुभाकर सिंह और धर्मदेव थे। नालंदा विश्वविद्यालय मुख्यतः बौद्ध विहार था। इसकी स्थापना बुद्ध की शिक्षा को फैलाने के लिए की गई थी। इस रूप में उसने सहस्त्रों बौद्ध भिक्षुओं को रात दिन बौद्ध धर्म का अध्ययन करने के लिए सुविधाएँ प्रदान की। उन व्यक्तियों के लिए नालंदा भगवान का मंदिर था, किंतु नालंदा विश्वविद्यालय बौद्ध ज्ञान के विहार से भी बढ़ गया। समय के साथ साथ बौद्ध धर्म के अतिरिक्त अन्य विषय भी पढ़ाए जाने लगे। बताया गया है कि नालंदा विश्वविद्यालय में अध्ययन के विषय वेद, तर्क, विद्या, व्याकरण, चिकित्सा, चिकित्सा विज्ञान, सांख्य, योग, न्याय और बौद्ध धर्म की विभिन्न शाखाओं की पुस्तकें थी। नालंदा विश्वविद्यालय के कुछ अत्यधिक प्रसिद्ध आचार्यों के नाम नागार्जुन, आर्यदेव, अंग, शीलभद्र, वसुबंधु, दिंगनाग, धर्मपाल, चंद्रपाल, प्रभामित्र, जिनमित्र, ज्ञानचंद्र आदि थे। बताया गया है कि इनके अतिरिक्त कई सहस्त्र अन्य बंधु भी योग्यता और विद्वता के आगार थे और उनमें से सैकड़ों का अत्यधिक सम्मान किया जाता था और वे बहुत प्रसिद्ध थे। नालंदा में जीवन अति व्यस्त था। अध्ययन और वाद विवाद में दिन बीत जाते थे। रात दिन वे एक दूसरे को अपने अपने कर्तव्यों के बारे में सचेत करते रहते थे। बड़े छोटे सभी एक दूसरे की पूर्ण ज्ञान प्राप्ति में सहायता करते थे। नालंदा विश्वविद्यालय का आदर्श था ज्ञान प्राप्त करने की स्वतंत्रता, ठीक है। सभी ओर से सभी संप्रदायों तथा सभी धर्मों के ज्ञान का स्वागत किया जाता था। यह यथार्थ में विश्वविद्यालय था, यह कोई सांप्रदायिक या वर्गीय प्रमुख पाठशाला नहीं थी। अब देखिएगा, नालंदा विश्वविद्यालय में होने वाली गोष्ठियाँ तथा वाद विवाद। नालंदा विश्वविद्यालय के आचार्य और शिक्षार्थी दर्शन की विभिन्न शाखाओं के पक्षपाती तथा अनुयायी थे। वाद विवादों तथा गोष्ठियों में उनकी भेंट होती ही रहती थी। वेनसांग ने इस प्रकार की कुछ गोष्ठियों का वर्णन किया है। एक बार जब शीलभद्र ने उसे योगशास्त्र के कुछ भागों की व्याख्या करने के लिए भेजा तो एक अन्य विद्वान सिंह रश्मि एकदम विपरीत सिद्धांतों पर भाषण दे रहा था। वेनसांग ने प्रश्नों से उसका मुँह बंद कर दिया। वह अपमानित होकर विश्वविद्यालय छोड़कर गया। गया के बोधि विहार में जाने को बाध्य हुआ। शीलभद्र पूर्वी भारत के चंद्र सिंह को वेनसांग से वाद विवाद करने के लिए नालंदा में लाया, किंतु वह भी परास्त हो गया था। एक लोकायत दार्शनिक ने चालीस सिद्धांत लिखकर नालंदा विहार के द्वार पर लटका दिया। उसने यह सूचना भी लगा दी, यदि अंदर से कोई व्यक्ति इन सिद्धांतों को गलत सिद्ध कर दे तो उसकी विजय के प्रमाण स्वरूप मैं उसे अपना सिर दूँगा। वेनसांग ने चुनौती स्वीकार कर ली और उस दार्शनिक को परास्त किया, किंतु वेनसांग ने उसका जीवन नहीं लिया और उसे शिष्य बना लिया। अब देखिएगा, नालंदा विश्वविद्यालय एक स्नातकोत्तर संस्था के रूप में कैसी थी। नालंदा विश्वविद्यालय साधारणतः विश्वविद्यालय नहीं था, यह स्नातकोत्तर संस्था थी और इसमें प्रवेश प्राप्त करना अत्यंत कठिन था। प्रवेश से पहले एक परीक्षा ली जाती थी, उसमें केवल 20 प्रतिशत शिक्षार्थी ही उत्तीर्ण होते थे और शेष 80 प्रतिशत जो फेल हो जाते थे। केवल योग्यतम व्यक्तियों को ही प्रवेश करने की अनुमति दी जाती थी। वेनसांग बताता है कि अपने ज्ञान को पूर्ण करने के लिए लोग इस विश्वविद्यालय में आते थे। वेनसांग ने लिखा है, विभिन्न नगरों से विवाद में शीघ्र ख्याति प्राप्त करने के इच्छुक पुरुष अधिक संख्या में यहाँ आते हैं।
अब देखिएगा नालंदा से मिली मुहरें। नालंदा से कई मुहरें प्राप्त हुई हैं जिन पर यह लेख अंकित है, श्री नालंदा महाविहार आर्य भिक्षु संघ से, अर्थात प्रतिष्ठित नालंदा विश्वविद्यालय की संचालक परिषद का। अधिकांश मुहरों पर धर्मचक्र अंकित है। एक कॉलेज या विहार की मुहर भी प्राप्त हुई जिस पर यह लेख अंकित है, श्री नालंदा महाविहार गुणकार बुद्ध भिक्षुणाम। प्रतीत होता है कि नालंदा विश्वविद्यालय को बहुत मान और अधिकार दिया जाता था। नालंदा विश्वविद्यालय के निर्वाह के लिए बहुत सी संपत्ति दान में दी जाती थी। इसके अपने धान्य खेत थे और दूध के लिए दुग्धशालाएं भी थी। वेनसांग बताता है कि उसने प्रतिदिन इसकी खेती से छकड़ों में भरकर आते हुए साधारण चावल के सैकड़ों पैकल और दुग्धशालाओं से मक्खन तथा दूध के सैकड़ों कोटि आते हुए देखे। एक पैकल लगभग डेढ़ मन और एक कोटि लगभग दो मन के बराबर है, ठीक है। नालंदा विश्वविद्यालय निगमित संस्था के रूप में कार्य करता था। उससे संबंधित कॉलेज या विहार भी उसी प्रकार कार्य करते थे। नालंदा विश्वविद्यालय ईत्सिंग की यात्रा के पश्चात भी पांच सदियों के तक उन्नति करता रहा। नालंदा विश्वविद्यालय के पतन का इतिहास एक प्रकार से भारत में बौद्ध धर्म के पतन का इतिहास है, ठीक है। तो देखिएगा इस वीडियो में हमने नालंदा विश्वविद्यालय के बारे में जानकारी प्राप्त की। इसी प्रकार से आपको हम और भी इंफॉर्मेशन पढ़ाएंगे, दिखाएंगे। अतः आप बने रहें हमारे YouTube channel IndiaOldDays पे।